KTM 390 Duke facelift का वेट करने वालों के लिए आज मेरे पास बड़े ही कमाल की खबर है, जहां KTM ने Duke 390 को अनवील कर दिया है, जिसके साथ ही बाइक के बारे में सारी जानकारियां भी सामने आ गई हैं, जहां इसमें मिलेगा नया डिजाइन, बड़ा इंजन, अपडेटेड Features और साथ ही नए इलेक्ट्रॉनिक्स और प्लेटफॉर्म सहित कई बदलाव किए गए हैं। वहीं 2024 Duke 390 में बूमरैंग शेप डीआरएल्स के साथ रीडिजाइन स्प्लिट एलईडी हेडलैम्प्स दिए गए हैं। इसके साथ ही इसमें एक बड़ा सा मस्कुलर Fuel Tank भी दिया गया है। वहीं बाइक में स्प्लिट सीट सेटअप और स्लीक एग्जॉस्ट सेटअप के साथ रीडिजाइन सब फ्रेम और स्विंग आर्म्स दिए गए हैं। बात करो इसके हार्डवेयर और Features की, तो नए Duke 390 में पीछे की तरफ मोनोशॉक सेटअप और फ्रंट में पूरी तरह से एडजस्टेबल 43 मिलीमीटर यूएसडी टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दिया गया है। वहीं बाइक के फ्रंट में 320 मिलीमीटर डिस्क और रियर में 240 मिलीमीटर डिस्क दिए गए हैं, जहां इसमें डुअल चैनल एबीएस, कॉर्नरिंग और सुपर मोटो एबीएस मिलते हैं। साथ ही बाइक में मिशलिन टायर्स और 17 इंचेस के एलॉय व्हील्स मिलते हैं। हालांकि भारतीय वर्जन में अलग टायर हो सकते हैं। इसके साथ ही इसमें smartphone connectivity, turn by turn navigation, call और म्यूजिक कंट्रोल के लिए ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ 5 इंच टीएफटी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। अब बात करते हैं Engine Specifications की, तो इस बार न्यू Duke 390 में एक बड़ा इंजन मिलने वाला है, जहां इसमें मिलेगा 399 सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जो प्रोड्यूस करता है 44 बीएचपी और 39 एनएम का पीक टॉर्क। इसके साथ ही इसमें स्लिपर क्लच और क्विक शिफ्टर के साथ 6 स्पीड गियरबॉक्स दिया गया है। इसके अलावा बाइक में मिलते हैं 3 राइडिंग मोड, स्ट्रीट, रेन और ट्रैक। वहीं पहली बार Duke 390 को लॉन्च कंट्रोल से लेस किया गया है। बात करूं इसकी भारत में Launch Date की, तो कंपनी की तरफ से कोई भी अभी तक आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है, लेकिन खबरों की माने तो कंपनी इसे 2024 के शुरू में लॉन्च कर सकती है और ऐसा भी माना जा रहा है कि इसके भारतीय संस्करण में कुछ बदलाव किए जा सकते हैं। बात करूं इसकी कीमत की, तो न्यू Duke 390 की कीमत 3 लाख रुपए एक्स शोरूम से शुरू हो सकती है। तो गाइज ये थी आने वाली KTM Duke 390 के बारे में सारी न्यूज अपडेट। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करें। तो जय हिंद दोस्तों, have a good day.